तीसरी रियलिटी ये है कि पंडित नेहरू के परपिता गयासुद्दीन थे, ठीक है, तो उनके वंश की खोज वहां की जाएगी और वो विदेशी पाए जाएंगे। इसी तरह से इंदिरा गांधी ने फिरोज गांधी से शादी की थी और राहुल गांधी का वंश जो है वो हिंदू ब्राह्मण या ये सब नहीं है, वो दरअसल मुस्लिम की संतान है। ये मतलब जो इस देश की संतान है, भारतवंशी मतलब बाहर से आए ही नहीं है, उनकी भी आप उसको संदिग्ध बनाते हैं, उसको स्वीकार नहीं करने देते, स्वीकार नहीं करते हैं। तो बाकी चीजों के बारे में क्या बात की जाए?
देखिए मुकेश जी, शीतल जी ने बहुत बढ़िया बात कही थी कि हम हिपोक्रेट है, इसमें सब कुछ बातें आ जाती है। मात्र लोकतंत्र होना और लोकतंत्र लागू करने की औकात होना, ये दो बातें अलग अलग है। हमारे यहाँ लोकतंत्र है, लेकिन हम लोकतंत्र के लिए तैयार नहीं है। हम इस लायक नहीं है कि हम लोकतंत्र को पालें, क्योंकि हमारे यहाँ लोकतंत्र मात्र संविधान की किताब में रहता है, वास्तविकता में लोकतंत्र कहीं दिखाई नहीं देता। आज हम Britain में हिंदू और हमारा भारतीय प्राइम मिनिस्टर बना करके सेलिब्रेट करते हैं, लेकिन जब कोई विदेशी हमारे यहाँ किसी बड़े पोस्ट पे आने की बात करता है तो हमारे पेट में दर्द हो जाता है। मुझे लगता है कि जिन तमाम विदेश बड़े-बड़े देशों की बात आपने की, चाहे अमेरिका हो, चाहे यानी सिंगापुर में भी देखिए आप, वहां पे चाइनीज और साउथ इंडियन लोग जो है वो बड़े पोस्ट पे हैं, कनाडा में बड़े पोस्ट पे हैं। इन तमाम देशों में जो मुख्यतः देखा जाता है वो आदमी की काबिलियत देखते हैं, वो आदमी का जेंडर, आदमी की रेस, आदमी किस कलर का है, ये कतई नहीं देखते। उनके देश के सामने समस्या है, उन्हें एक ऐसी सरकार चाहिए जो समस्याओं को निदान करे, इसलिए वो समझ लेते हैं। अभी एक प्राइम मिनिस्टर बनी और तुरंत एक पंद्रह दिन के अंदर उनको इस्तीफा देना पड़ा, क्योंकि एक कॉज के साथ वो बनी थी, एक प्रॉमिस के साथ बनी थी, वो प्रॉमिस डिलीवरी नहीं कर पाया, नीचे आ गए। वो झूठ बोलते नहीं, क्योंकि उन्हें मालूम है वहां की जनता झूठ एक्सेप्ट नहीं करती। हमारे यहाँ बड़ी विडंबना है, फिरोज गांधी पारसी है तो वो मुसलमान हो जाता है, और जब स्मृति ईरानी पारसी से शादी करती है तो वो हिंदू हो जाती है। ये विडंबना है, ये हम सब्जेक्टिव है हमारा। तो इसलिए हमारे यहाँ ये बताया जाता है, क्योंकि आपको विरोध करना है, आपको गांधी परिवार का विरोध करना है, आपको जवाहरलाल नेहरू का विरोध करना है, इसलिए आप रूट्स ढूंढते हैं कि वो मुसलमान थे। वर्तमान में जो सरकार में लोग सत्ता में हैं उनके भी रूट्स ढूंढे गए तो ऐसे ही निकलेंगे। जब झूठी रूट ढूंढने हैं तो किसी भी कमाल खान और कोई सलाउद्दीन खान के साथ जोड़ने में क्या हर्ज होता है? व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी तो है, कौन किसको देख रहा है?
तो सबसे मूल सवाल है कि आप जो सत्ता में आना चाहते हो वो देश की समस्याओं को हल करने के लिए नहीं, आप सत्ता में सत्ता भोगने के लिए आना चाहते हो, सामंत, सामंत की तरह आना चाहते हो। इसलिए आप अल्पसंख्यकों का डर दिखा के बहुसंख्यक को इकट्ठा करना चाहते हो, क्योंकि यहाँ हिंदू बहुसंख्यक है लेकिन वो आपस में बहुत बटा है, ओबीसी है, दलित है, क्षेत्रीय है, ब्राह्मणों की और क्षत्रियों की नहीं बनती, कई जगह क्षत्रियों की दलितों की नहीं बनती, दलितों की ब्राह्मणों की नहीं बनती, ओबीसी अलग राग अलापता है। अब ये सब अलग अलग राग, राग अलापेंगे तो फिर सत्ता में मात्र हिंदू का कार्ड खेल के आप नहीं आ सकते। तो ये अलग अलग लोगों को आप इकट्ठा करने के लिए फिर आपको अल्पसंख्यकों का डर दिखाना होता है, खासकर मुस्लिम लोग का। अभी आपने, अभी शीतल जी ने बहुत बड़ी बात की कि आपको किसी मुस्लिम को बीजेपी को रखना भी होता है तो सेरेमोनियल पोस्ट पे रखते हैं। केरल का गवर्नर बेहतरीन उदाहरण है। तो क्या अब्बास नकवी ये हिंदू मुस्लिम नहीं थे? वो बेचारे क्या बस और क्या बचा था उनको और करने में, इसके बाद भी उठा के फेंक दिए गए मंत्रिमंडल से। उनसे ज्यादा, अब नालायक ये शब्द पार्लियामेंट्री है कि नहीं मुझे पता नहीं है, लेकिन उनकी लायकियत ज्यादा है बाकी लोगों से। ऐसे लोग अभी भी बैठे हुए हैं कैबिनेट में जिनकी कोई औकात नहीं, जो गैंगस्टर है, जिनके ऊपर केसेस है, जिनके ऊपर हत्या के मुकदमे चल रहे हैं।
जी।
लेकिन अब्बास नकवी नहीं है क्योंकि आपको मुसलमान नहीं चाहिए। हम यही कह सकते हैं कि फिर मुसलमान नहीं चाहिए, क्योंकि मुसलमानों का डर पैदा करके आप सत्ता में बने रहना चाहते हो। ये पोलराइजेशन करने के लिए आप अल्पसंख्यक और मुसलमानों को टारगेट करते हो। आपको देश की कोई चिंता नहीं है, देश की समस्याओं की कोई चिंता नहीं है, देश का विकास की कोई चिंता नहीं है, आपको एन केन प्रकरण सत्ता में रहना है। इसलिए आपको अल्पसंख्यक कभी भी प्रधानमंत्री इस देश में नहीं हो सकता जब तक भारतीय जनता पार्टी और संघ की मानसिकता इस देश की राजनीति में बनी रहेगी।
जी।
Britain में उनको ये नहीं पता, Britain में लोग कहते हैं कि चलो ठीक है कि भाई कुछ पॉकेट्स होंगे, लेकिन उनका परसेंटेज इतना कम है कि उस परसेंटेज की औकात नहीं कि वो सुनक को प्रधानमंत्री बनने से रोके। लेकिन उनका जो एजेंडा है, उनका जो रोड मैप है, शायद वो रोड मैप उन्हें ज्यादा अच्छा लगा, तो उनको लगा कि अब Britain को यदि निकालना है बाहर समस्याओं से तो यही शख्स हमें निकाल सकता है, ओबामा यही शख्स है हमें जो निकाल सकता है। इसीलिए उन्होंने उनको सत्ता में लाया। इसलिए नहीं लाया कि एक ब्लैक को लाके हमको दिखाना है दुनिया को कि हम बहुत बड़े दिल वाले हैं। हम एक आदिवासी को उधर राष्ट्रपति बनाते हैं और इधर आदिवासियों को जंगल से जंगल काट के उजाड़ देते हैं गन पॉइंट पे। एक तरफ दलितों, दलित को प्रधान राष्ट्रपति बनाते हैं और उसी पीरियड में दलितों का लगातार उत्पीड़न बनता है।
तो ये सब सेरिमोनियल है, दिखावा, दिखावट है।
जी।
हम बहुत हिपोक्रेट है, हमारे यहाँ ये नहीं होगा। इसलिए कम से कम संघ और बीजेपी की मानसिकता वाली राजकीय विचारधारा इस देश के राजनीति में रहेगी।
जी।
ये बार बार इस बात को इंगित करेंगे कि बहुत काबिल मुस्लिम यदि कहीं एक अर्थशास्त्री निकला और उसको यदि वित्त मंत्री बनाया गया किसी दूसरी सरकार में, तो ये बार बार बताएंगे कि जिजिया कर लगाने वाला मुसलमान औरंगजेब को बना ले आए। फिर वो उसके धर्म और जाति पे जाते हैं, उसके काबिलियत पे नहीं जाते।
बिल्कुल। फिर तुष्टिकरण की बात करेंगे। जी।
मनमोहन सिंह अल्पसंख्यक है और प्रधानमंत्री बने, ये गाना गाते हैं। मनमोहन सिंह एक काबिल इकोनॉमिस्ट थे, ये गाना कोई नहीं गाता। डॉक्टर आंबेडकर दलितों के मसीहा कह के पूजे जाते हैं। आंबेडकर वर्ल्ड में बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट थे और आज भी उनकी लिखी हुई किताबें आज भी समस्याओं का निदान करती है। दो, दो सौ बाईस, दो हजार बाईस में भी समस्याओं का निदान उनकी किताबों में ढूंढा जा सकता है। और ये लेकिन आंबेडकर दलित दिखता है, आंबेडकर इकोनॉमिस्ट नहीं दिखता, आंबेडकर लड़ने नहीं दिखता।
जी। बिल्कुल।
हमारे प्रधानमंत्री अपने आप को ये नहीं कहते कि मैं विकास की गाथा लिख रहा हूं, वो अपने आप को कहते कि मैं ओबीसी हूं।